धन्यवाद, आप लोगों ने सुबह सुबह समय निकाला और एक महत्वपूर्ण हमारी प्रेस वार्ता को कवर करने के लिए आप लोग आए। हमारी जो आज का जो विषय है वो देश के किसानों से संबंधित एक बड़ा महत्वपूर्ण विषय हम उठाने जा रहे हैं। अभी अभी एक स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट सामने आई है जिसमें एक चौंकाने वाला आंकड़ा देश के कृषि जगत और किसानों के समक्ष आया है। और यह आंकड़ा है कि पिछले पाँच साल में कृषि बजट का एक लाख करोड़ से अधिक इस सरकार ने सरेंडर कर दिया है। एक लाख करोड़ से अधिक बजट जो कागजों में तो दिखाया गया कि, कि कृषि संबंधित बजट था अलग-अलग योजनाओं में, लेकिन उसका खर, वो खर्च नहीं हुआ और सरेंडर हो गया। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा ये बजट है। इसकी तुलना कीजिए कि सरकार में, भाजपा की सरकार में 2014 से 22 तक देश के एक लाख से ज़्यादा किसानों ने आत्महत्या की। आज इंडेटेडनेस या कर्जे में इतना किसान डूबा हुआ है, ये स्थिति देश के किसान की है। और ये फिगर जो है वो एनसीआरबी की फिगर है, सेंटर फॉर फाइनेंशियल अकाउंटेबिलिटी द्वारा प्रकाशित ये फिगर है। एक लाख से ज़्यादा किसानों ने आत्महत्या करी, एक तरफ ये, यानी कि हमारे देश में हर रोज मजबूर होकर तीस किसान आत्महत्या कर रहे हैं। ये जो एक लाख करोड़ का जो कृषि बजट जो सरकार ने खर्च नहीं किया और सरेंडर कर दिया वापस, ये वही बजट था। क्या ये कुछ राहत देकर किसानों को, इतने किसानों को अपनी जान की कुर्बानी देने से नहीं रोका जा सकता था? आपको याद होगा जब Congress Party की सरकार थी तो बहत्तर हजार करोड़ कि किसान के कर्जे माफ हुए थे और किसान को बहुत बड़ी राहत उस समय देश के किसान को देने का काम Congress Party ने उस समय किया था यूपीए सरकार के समय। मगर यहाँ तो किसान का तो कोई कर्ज माफी हुई नहीं पिछले दस वर्ष में। हाँ, ये सही है कि बड़े-बड़े उद्योगपति घरानों के साढ़े चौदह lakh crore corporate loan waive off, साढ़े चौदह लाख करोड़ के कर्जे माफ बड़े-बड़े उद्योगपति घरानों के तो हुए, किसान के कोई कर्जे माफ नहीं हुए। और उल्ट जैसे मैंने कहा कि किसान कृषि संबंधित जो बजट भी था जो दिखाया गया, वो भी उस बजट में भी जो एक लाख करोड़ खर्चा नहीं गया वो वापस हो गया, जिसमें से इक्कीस हजार करोड़ तो इस पिछले वर्ष का है, पिछले वित्तीय वर्ष में इक्कीस हजार करोड़ जो बजट दिखाया गया कृषि संबंधी वो खर्चा नहीं गया, वो सर, सरकारी खजाने में लौटाया। क्या सरकारी खजाने में इसलिए लौटाया जा रहा है कि कॉर्पोरेटों, कॉर्पोरेट के और कर्जे माफ हों और किसान पे और मुश्किल और यातनाएं आए। एक और मैं इसमें बात जोड़ना चाहता हूं कि एक और तो बजट जितना दिखाया जा रहा है वो छल है क्योंकि खर्चा नहीं जा रहा, लेकिन जितना दिखाया जा रहा है वो भी ओवरऑल जो देश का बजट है उसमें कृषि संबंधित बजट में निरंतर गिरावट आ रही है। 2020-21 में ये चार प्रतिशत, चार पॉइंट चार प्रतिशत था, इक्कीस बाईस में तीन दशमलव पाँच प्रतिशत, बाईस तेईस में तीन दशमलव एक प्रतिशत और पिछले वर्ष ढाई प्रतिशत। हर वर्ष गिरावट आ रही है कृषि बजट में देश के ओवरऑल बजट से मुकाबले की तुलना में हम देखें गिरावट भी आ रही है, मगर जितना फिर भी दिखाया भी जा रहा है वो भी नहीं खर्चा जा रहा। आप इसका, इससे अंदा-, अंदाजा लगा सकते हैं। आज स्थिति ये है कि किसानों पे जो कर्ज है वो आखिरी आंकड़ा, अब आखिर सरकार ने आंकड़े देने बंद कर दिए हैं, आपको पता है किस प्रकार की सरकार चल रही है। कोई भी ऐसा आंकड़ा जो पारदर्शिता से देश की कृषि क्षेत्र की या किसी भी और क्षेत्र की स्थिति को देश के सामने रखे, जो सरकार की नीतियों को लेकर जिसकी समीक्षा हो सके, ऐसे आंकड़े देने सरकार ने बंद कर दिया। लेकिन जो आखिरी आंकड़ा आया 2018-19 में, उससे स्पष्ट हो गया था कि 2013-14 के मुकाबले किसानों पे 60% ज्यादा कर्जा था 2018-19 में। तो पहली जो सरकार बनी भाजपा मोदी पहली का पार्ट वन, मोदी सरकार का पहला पहले 5 वर्ष में 60% किसानों पर कर्जा बढ़ गया था। पहला ये जो है आंकड़ा आप, आप स्थिति देख सकते हैं, ये स्थिति है। दूसरी ओर एमएसपी की मांग को काफी हद तक पूरा किया जा सकता था, क्योंकि एक मांग है कि एमएसपी सभी किसानों को मिले और सभी फसलों पे मिले और गारंटी। इसी मांग को लेकर किसान आंदोलन लड़ा गया, 3 कृषि कानूनों की वापसी और एमएसपी के अधिकार को लेकर किसान आंदोलन देश के किसान ने किया। आज आपको मैं जानकारी में लाना चाहता हूं कि देश के आज भी 80 प्रतिशत किसान को गेहूं और छिहत्तर प्रतिशत किसान को धान पे एमएसपी नहीं मिलती। देश के अधिकतर किसान को एमएसपी नहीं मिल रही, ये भारत सरकार ने माना है। पहली बात, गेहूं और धान पे भी अधिकतर फसलों पे नहीं मिलती, कुछ फसलों पे मिलती है लेकिन अधिकतर फसलों पे नहीं मिलती, नंबर एक। नंबर दो, एमएसपी जो कहा गया था स्वामीनाथन कमीशन 50 प्रतिशत किसान को मुनाफा दिया जाएगा, और भाजपा के मैनिफेस्टो में भी ये बात है, उनके घोषणा पत्र में भी है कि 50 परसेंट मुनाफा दिया जाएगा। वो एक बात भी के माध्यम से किसान को छलने का काम किया गया। अगर अब 10 साल इनकी सरकार के भी हो गए, अगर हम तुलना करें अलग अलग फसलों के एमएसपी के, आप अंदाजा लगाएं, गेहूं में 10 साल यूपीए Congress की सरकार के समय देश में 119 प्रतिशत गेहूं का समर्थन मूल्य बढ़ाया गया, जबकि मौजूदा भाजपा सरकार के समय, मोदी सरकार के समय केवल सैंतालीस प्रतिशत गेहूं के एमएसपी में न्यूनतम समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी की गई। इसी प्रकार से पैडी या धान में हमारी सरकार Congress की सर, सरकार के समय 10 वर्ष में 134 प्रतिशत के न्यूनतम समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी करके किसान को दिया गया, और मौजूदा सरकार में 10 वर्ष में धान में मात्र 50 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई। उड़द में 205 प्रतिशत हमारे समय बढ़ोतरी हुई 10 वर्ष में, उड़द की दाल पल्सेस की बात मैं कर रहा हूं, और मौजूदा सरकार के 10 साल में बावन प्रतिशत। तुड़ में हमारी सरकार के समय 209 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई और अभी मौजूदा सरकार में केवल बावन प्रतिशत। तो ना तो जो बढ़ोतरी आपको आप समझें, 10 साल की जो यूपीए की सरकार थी उस समय एमएसपी में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हुई, न्यूनतम समर्थन मूल्य में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हुई, जिसकी किसी भी फसल में एक तिहाई उसके बराबर बढ़ोतरी भी 10 वर्ष में इस सरकार में उतनी बढ़ोतरी नहीं की गई, पहली बात। दूसरी, उस समय कर्जा माफी भी हुई बहत्तर हजार करोड़ की, इन्होंने कर्ज माफी भी नहीं किया एक रुपए का किसी किसान का 10 वर्ष में। और कृषि बजट दिखाया तो गया, लेकिन कृषि बजट वापस 1 लाख करोड़ कृषि बजट पिछले 5 वर्ष में सरेंडर कर दिया गया, जो कि कहीं ना कहीं बड़े-बड़े उद्योगपति घराने कॉर्पोरेट के कर्ज माफी के वो सरेंडर करके वो काम आएगा ऐसा दिखाई देता है। फिर एक और बात आई, इन्होंने कहा कि किसान की आमदनी दुगनी होगी, ये भी एक बहुत बड़ा छल निकला। जैसे कि वो 50% एमएसपी पे बढ़ोतरी छल निकला, एमएसपी लाभदायी 50% एमएसपी वाला छल निकला, ये भी एक छल निकला, क्योंकि 2015-16 में एनएसएसओ के अनुसार किसान की एवरेज इनकम थी 8000 प्रति माह, 8000 रुपए प्रति माह देश के किसान की एवरेज इनकम थी। वो अगर उसको इन्फ्लेशन में और सारी चीज बढ़ाते हुए अगर डबल करके देखा जाए तो वो कम से कम 22,000 प्रति माह 2022 तक हो जानी चाहिए थी, जो इनका वायदा था। लेकिन कहां पहुंची? 10,200 प्रति माह। तो ना तो आमदनी दुगनी हुई बल्कि कर्जा दुगना हो गया। किसान पे जो कर्ज है वो अठारह, साढ़े अठारह लाख करोड़ हो गया था 2020-21 में ही। 10 लाख करोड़ से बढ़कर देश के किसान पे, जैसे हमने कहा पहले भी आपको एक जिक्र दिया कि वो पर्सनल इंडेटेडनेस इंडिविजुअल किसान पे 60% की बढ़ोतरी, और जो ओवरऑल इंडेटेडनेस है किसान पे कर्जा दुगना हो गया लेकिन उसकी आमदनी दुगनी हुई नहीं। ये भी एक आपके सामने है। इसी प्रकार से एक किसान विरोधी जो इनकी नीतियां रही हैं, अब आप देखें एक्सपोर्ट बैन, जब दुनिया की मार्केट में गेहूं का, धान का, अन्य अन्य अलग-अलग वैरायटीज का अच्छा भाव मिल सकता है। अब यूक्रेन की लड़ाई के बाद से लगातार बहुत अच्छा भाव अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में है, लेकिन बैन कर दिया गया, एक्सपोर्ट कर नहीं सकते। और जहां इंपोर्ट करना होता है वहां पर तुरंत सारे जो है कायदे कानूनों को त्यागते हुए और सहर्ष इंपोर्ट कर लिया जाता है। तो देश के किसान पे दोहरी मार इस सरकार द्वारा हर प्रकार से दोहरी मार का शिकार देश का किसान हो रहा है इस सरकार की। और इन सब बातों को देखते हुए देश का किसान फिर चिंतित है। आपने देखा होगा फिर किसान यूनियंस के उद्घोष हो रहे हैं, उन्होंने वो चिंता व्यक्त कर रहे हैं। फरवरी में दोबारा से किसान आंदोलन की बातें चल रही हैं, क्योंकि जो किसान आंदोलन में जो सारी शर्तें भी सरकार ने मानी थी उनमें से भी कोई शर्त पूरी नहीं करी। ना तो एमएसपी की कोई कानूनी अमली जाना एमएसपी को पहनाया गया, ना कोई एमएसपी की गारंटी की कोई बात आई, ना ही कोई जो सारे मुकदमे वापस लेने थे, ना उसकी तरफ कोई कार्रवाई हुई। तो जो भी सारी मांगे और जो भी बातें सरकार ने मानी थी, उन बातों को कंपनसेशन प्रोवाइड करना था फैमिलीज़ को। साढ़े सात सौ किसानों की जान कुर्बान हो गई थी उस आंदोलन में सरकार के अहंकार के आगे। उनका कोई सरकार ने अभी तक कोई इस प्रकार से कोई उनको ना मदद की, ना ही जो अजय कुमार मिश्र टेनी थे जिनके जो है क्षेत्र के अंदर उनके आरोपी पुत्र द्वारा कथित रूप से जो सारे वीडियो देश के सामने आए, चार किसानों को रौंदा गया, ना वो उनके ऊपर कोई अजय कुमार मिश्र टेनी से कोई जवाबदेही आज तक मानी गई। ये अहंकार का प्रतीक है, किसान की, किसान विरोधी सरकार के चेहरे का प्रतीक है, किसान विरोधी नीतियों का प्रतीक है। तो यही बात आज हम आपके समक्ष करना चाहते थे। हमारा मुख्य मुद्दा, जो आज प्रमुख मुद्दा जिस विषय पे हम लोग यहाँ पे आप, हमने आपको आज याद किया, वो यही है कि ये जो आंकड़ा सामने आया कल कि एक लाख करोड़ का बजट जो सरकार ने सरेंडर कर दिया है, ये छोटा आंकड़ा नहीं है। और ये किसानों को जो जख्म सरकार ने दिए हैं, उनके जख्मों पर नमक छिड़कने वाला ये एक और आंकड़ा है। उनके जख्मों को दोबारा से हरे करने वाला ये एक और आंकड़ा। लगता है सरकार कुरेद कुरेद के किसान को जख्म भी देती है और फिर कुरेद कुरेद के किसान का टेस्ट लेती है कि भाई ये जख्म कितना गहरा हमने आपको दिया है। इससे दुर्भाग्यपूर्ण नहीं हो, बात नहीं हो सकती। यही हमें कहना था।
हुड्डा साहब, एक सवाल मैं आपसे लेना चाहूँगा। मैं मानव हूँ न्यूज़ 18 से। आम आदमी पार्टी आज दिल्ली की 70 विधानसभाओं में सुंदर कांड का पाठ करा रही है और हम सब जानते हैं कि राम मंदिर को लेकर तमाम खबरें पहले से ही चल रही हैं। तो दूसरी तरफ Congress और आम आदमी पार्टी चंडीगढ़ में मेयर चुनाव एक साथ लड़ रही है, लेकिन यहाँ पर आम आदमी पार्टी का स्टैंड कुछ अलग है राम मंदिर के मुद्दे पर। इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, कोई इसमें हमारा गठबंधन है आम आदमी पार्टी के साथ, और जो है मैं समझता हूँ कि ये जो अगर वो कोई यहाँ पर कोई भी कोई भी धार्मिक कार्यक्रम कोई भी हिंदुस्तान का नागरिक कहीं भी किसी भी कोने में करे अपनी आस्था के अनुसार, तो वो तो Congress Party की जो है उसमें जो है हमारी कोई इस बात से हम सहमत हैं। हिंदुस्तान के हर नागरिक को हर धर्म के धार्मिक कार्यक्रम करना, करने की स्वतंत्रता है, और ये तो हमारे इसमें तो कोई Congress Party के हम इसमें खुश हैं, हमें कोई इसमें
Sir, yesterday you had visited Ayodhya.
हाँ।
Now, yesterday you people visited Ayodhya, and we are now BJP alleges that the Congress is deviating From the stand which, which you declared earlier?
Uh, see, uh, मैं हिंदी में जवाब दे दूं आपका?
English, please.
ओके। हम see yesterday on the auspicious occasion of Makar Sankranti, we went to Ayodhya to seek blessings of Lord Ram to take dip in holy Saryu river, marking a fresh new start to things and seek his blessings for prosperity for all. This is, was not the first occasion that I went to Ayodhya. I had gone there last year also to seek blessings of Lord Ram, and, uh, uh, we believe in the ideology that Lord Ram belongs to all, and we all have Lord Ram within us. This is the ideology that I think we believe in that. And, uh, I, I come from a state and from a region where even our morning greetings, when we wake up in the morning, our morning greetings, we start with Ram Ram. When there is a, when there is a rain, we say Ram Baras Raha. When we start a new thing, we say Leke Ram ka naam, let's start this new thing. If the farmer will go to his, uh, fields to till, he will say Leke Ram ka naam, and then he'll start his work. So Lord Ram belongs to all. He is, uh, in, uh, our faith. Everyone has faith in Lord Ram, and everyone has Lord Ram within them. And Congress has always respected all faiths, and, uh, there is no question of deviating from any, because our, uh, stand has, the Congress's stand may have been twisted by any media, but it is not. Congress welcomes anyone who has faith in any religion of this country to practice their faith, and to, uh, Congress always encourages rather. So there is no question of any.
Sir कल कुछ बदसलूकी भी हुई थी यात्रियों के साथ अयोध्या में, वो कुछ पता चले।
कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं।
सर, आपने कहा कि 1 लाख करोड़ का बजट जो है सरेंडर कर दिया गया कृषि बजट जो है। अभी बजट आने वाला वोट ऑन अकाउंट, हालांकि वो आएगा, आप उनकी क्या मांग रहेगी कि इस वक्त किसानों
ये जो 1 लाख करोड़ सरेंडर किया गया है, सरकार से हम यही कहना चाहते हैं कि, कि ये कृषि बजट है, इसको सरेंडर करके आप बाकी अपने जो है, आ, कुछ बड़े उद्योगपति दोस्तों की मदद कराना चाहें या जो है किसी और सेक्टर की मदद करना चाहें, ये उचित नहीं होगा। आप निरंतर कृषि बजट में वैसे ही आप कृषि बजट को कम करने का काम कर रहे हैं हर साल। देश का किसान आज मुश्किल में है, आपकी सरकार में उस पर कर्ज दुगना हो गया है। देश के किसान, 1 लाख से ज़्यादा देश के किसानों ने पिछले 9-10 वर्षों के अंदर कर्ज में डूबे होने के कारण, अन्य कारणों से अपनी आत्महत्या को की मजबूर हुआ है। तो देश के किसान को राहत दे सरकार, ये हम डिमांड करना चाहते हैं। आपको याद होगा यूपीए सरकार में हमने 72,000 करोड़ की कर्ज माफ़ी कर दी थी एक कलम से, और एमएसपी में जितनी हमारे 10 साल में बढ़ोतरी हुई हर फसल में, इनके समय तो उसमें एक तिहाई भी नहीं हुई, जो मैंने अभी आंकड़ों से आपको दिखाया किसी भी फसल में। तो इतनी किसान से बेरुखी अच्छी नहीं है। किसान देश का जो है, जो है किसान भी जो है, हम सब भगवान राम की संतान हैं, देश का किसान भी राम की संतान है, देश के किसान में भी राम बसता है। तो उसकी तरफ इतनी बेरुखी अच्छी नहीं सरकार की। उनके लिए इस बजट के अंदर कम से कम अपनी किए गए वायदों को, हम उससे ज़्यादा नहीं कहना चाहते, लेकिन कम से कम किए हुए वायदों को 50% मुनाफे के साथ एमएसपी स्वामीनाथन, एमएसपी की कानूनी गारंटी और आमदनी दुगनी, ये तो कहे हुए इनके वायदे हैं, कम से कम वो कहे हुए वादे सरकार पूरा करे।
Any chance of visit for Rahul in Ayodhya during UP trip?
सी, जो आपने पहले जो सवाल पूछा था मैं उसका हिंदी में भी जवाब दे दूं, जो आपने जो कहा था, क्योंकि वो उसमें इंग्लिश में के साथ साथ हिंदी में भी, क्योंकि वो आप लोग पूछना चाहें। कल हम जब अयोध्या गए तो कल मकर संक्रांति के एक शुभ अवसर पे हम अयोध्या नगरी में श्री राम लल्ला दर्शन के माध्यम से सरयू की, सरयू नदी की पावन नदी में डुबकी लगाकर हमने भगवान श्री राम का आशीर्वाद प्राप्त किया और एक ऊर्जा की अनुभूति और सृष्टि के लिए मंगल कामना के लक्ष्य से हम लोग पहुंचे वहां।
और हरियाणा में आज से घर घर Congress कार्यक्रम का प्रारंभ हम करने जा रहे हैं। उस नई कार्यक्रम की नई शुरुआत के लिए मकर संक्रांति के दिन अयोध्या पहुंच के श्री राम लल्ला के दर्शन करके भगवान राम का आशीर्वाद प्राप्त करके और लेके राम का नाम हम आज वो कार्यक्रम शुरू करेंगे घर घर Congress हरियाणा के अंदर। मैं पहले भी, पिछले वर्ष भी मैं अयोध्या गया था, रामलला के दर्शन उस समय भी किए थे। हमारा ये मानना है कि भगवान राम सभी के हैं और सब में भगवान राम है, हर व्यक्ति के भीतर भगवान राम है और भगवान राम सबके हैं। मैं जिस प्रदेश, जिस क्षेत्र से आता हूँ, वहाँ तो हम जब सुबह उठते हैं, किसी को मिलते हैं तो हम राम राम करते हैं। वहाँ अगर किसान मजदूर अपने खेत में अपना हल लगाए तो जब शुरुआत करता है तो कहता है कि लेके राम का नाम और चलो। कोई नया काम शुरू करें तो कहते हैं कि लेके राम का नाम नया काम। और अगर इंद्र देवता मेहरबानी करे तो कहते हैं राम बरसेगा, राम बरस गया। तो ये निहित है हमारे सबके आस्था भगवान राम में और सब भगवान राम सबके हैं। ये हमारा जो है इस पे हमारा इस, इस भाव से, सृष्टि में सभी की मंगल कामना के भाव से, और हम अपना नया कार्यक्रम जो शुरू कर रहे हैं हरियाणा में घर घर Congress, उससे पहले हमने वहाँ जाकर जो भगवान राम से आशीर्वाद प्राप्त किया। धन्यवाद।